हेलो एवरीवन, आज है 31 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vakrangee के बारे में। तीस रुपए का शेयर है, 20% की बड़ी तेजी आई है यहाँ पर, जो कि काफी हैरानी वाली बात है। बात करेंगे इस वीडियो में कि भाई साहब तेजी क्यों आ रही है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो पिछले एक हफ्ते में एक हफ्ते में ये 50% दौड़ चुका है। बीस रुपए का शेयर था ये 24 जनवरी को, और आज अगर आप देखोगे तो भाई साहब तीस रुपए पर पहुंच चुका है। तो 50% की तेजी पिछले एक हफ्ते में इसने दिखाई है और उसके बारे में ही बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर Vakrangee तेज़ी तो काफ़ी अच्छी है, एक महीने का एक, एक साल का भी ग्राफ देखो तो 12% की तेज़ी। लेकिन देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जब तेज़ी आती है ना यहाँ पर तो फॉर्मेशन ऐसे ही बनते हैं, बहुत बड़ी रफ्तार आएगी लेकिन उस उतनी ही बड़ी गिरावट भी आएगी। फिर एक बहुत बड़ी तेज़ी आएगी, उतनी ही बड़ी गिरावट आएगी। फिर एक तेज़ी आएगी, वापस से उतनी ही बड़ी गिरावट आएगी। तो यहाँ पर जब तक तेज़ी आ रही है आ रही है, उसके बाद जब गिरावट शुरू होगी तो फॉर्मेशन भी कुछ ऐसे ही आपको नज़र आएंगे। और यहाँ पर जो गेम चल रहा है वो वॉल्यूम का गेम चल रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो जो एच एफ टी स्कैन अगर आप देखो यहाँ पर, तो उसमें जो है Vakrangee को लेकर देखा जाए तो भैया एच एफ टी मतलब हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडिंग फर्म्स जो होते हैं वो Vakrangee में बहुत ज़्यादा एक्टिव है। और Vakrangee ही नहीं, ऊर्जा ग्लोबल में भी एक्टिव है, शिमारू में भी एक्टिव है। ऊर्जा ग्लोबल का शेयर हमने देखा कि किस तरीके से एक महीने में डबल हो चुका है, एक महीना ही नहीं 25 दिन में डबल हो चुका है ऊर्जा ग्लोबल का शेयर। यहाँ पर अगर आप Vakrangee को लेकर भी देखोगे तो 50% की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है, क्योंकि जो हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडर्स फर्म्स जो है वो यहाँ पर गेम खेल रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक्टिव नेम अगर आप देखोगे एंड ट्रेड स्टेक अगर आप देखोगे तो H R T I private limited जो है उन्होंने यहाँ पर 1.48% और ग्रेविटॉन रिसर्च कैपिटल ने 1.16%। तो ये इतनी बड़ी हैवी क्वांटिटी में ट्रेडिंग जब करते हैं कोई, तो भाई साहब जाहिर सी बात है आपको उस तरीके से तेज़ी गिरावट देखने को मिलती रहती है। और यहाँ पर स्टॉक मोमेंटम भी अगर आप देखो तो गेन होता है, क्योंकि शेयर का जो वॉल्यूम भी है आप देखिए 14 करोड़ 18 करोड़ तक के वॉल्यूम्स डेली यहाँ पर हो रहे हैं, जो कि काफ़ी बड़े पैमाने पर है। सेम चीज़ ऊर्जा ग्लोबल को लेकर भी हो रही है कि यहाँ पर देखो Mansi share and stock advisor ने 2.28% की ट्रेडिंग करी यहाँ पर। और ग्रेविटॉन, एक ग्रेविटॉन दोनों में आया है सामने। छोटे शेयर्स में ग्रे, ग्रेविटॉन रिसर्च कैपिटल जो है वो कहीं ना कहीं गेम तो खेल रहा है यहाँ पर। और अगेन ये लॉन्ग टर्म वाले नहीं होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं कि दिन में ट्रेड डालते हैं बड़ी क्वांटिटी का और फॉरेन से बिकवाली का भी ट्रेड लगा देते हैं। और पर शेयर अगर इनको 5 पैसा 10 पैसों का प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट ले लेते हैं ये लोग, क्योंकि जाहिर सी बात होती है कि इनका पैसा बंद है क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा होती है नंबर ऑफ शेयर्स की। आज भी अगर हम इसके वॉल्यूम्स को देखेंगे तो भाई साहब बड़ी क्वांटिटी में है, ऑलमोस्ट 19 करोड़ तक के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं।
19 करोड़। तो ये बहुत बड़ा नंबर है कि काफ़ी बड़े पैमानों पर यहाँ पर ट्रेडिंग तो चल रही है शेयर्स की, और कोई वजह नहीं है, ऐसी कोई खबर नहीं है जिसके चलते शेयर में तेज़ी आई हो। ये जो तेज़ी आ रही है वो प्योरली प्योरली ट्रेडिंग गेम यहाँ पर चल रहा है, स्टॉक मैनिपुलेशन आप कह लो वो यहाँ पर चल रहा है। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी को लेकर, तो according to money control user 50% लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, 50% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी के जो नंबर्स भी अगर आप देखो तो आपको उतने अच्छे नहीं लगेंगे। अभी हाल फिलहाल में अगर हम देखें तो इस कंपनी के रिजल्ट्स भी आने वाले हैं, ठीक है, 6 फरवरी को नंबर्स भी है और काफ़ी बड़ा दिन होने वाला है कि भैया किस तरीके के इनके रिजल्ट्स आते हैं। मैं बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, ये मेरा मानना है। जहाँ तक डिविडेंड्स की बात करी जाए तो 5 पैसा पर शेयर का छोटा ही सही, लेकिन डिविडेंड ये पे ज़रूर कर रहा है। Vakrangee को लेकर अगर आप वैल्यूएशन पे जाओगे तो पता चलेगा भाई साहब इसका 1500 का पी है, तो वैल्यूएशन कहीं से भी गले के नीचे नहीं उतरने वाला है। ये सेक्टर पी 32 का, देखो प्राइस जब देखने में लगता है कि तीस रुपये बीस रुपये सस्ता लगता है, लेकिन अगर आप जो वैल्यूएशन देखते हो तब पता चलता है कि यार ये इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर आप इनके फाइनेंशियल्स देखोगे तो मार्जिन ऑलरेडी बहुत कम है इनके। इनका जो प्रॉफिट है वो लाखों में है, करोड़ों में भी नहीं है। 50-55 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है और प्रॉफिट मुश्किल से 50 लाख है यहाँ पर, तो मार्जिन बहुत थिन मार्जिन है इनके, बहुत कम इनके मार्जिन है। और बिल्कुल सेम चीज़ ऊर्जा ग्लोबल को लेकर भी है, लेकिन फिर भी ऊर्जा ग्लोबल का शेयर भागे जा रहा है। और कल मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था और जो रिजल्ट्स भी आए थे उसके उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया था, और अगर आप चाहो तो मेरा कल का वीडियो चेक कर सकते हो। यहाँ पर Vakrangee में भी सेम चीज़ है। आप देखो कि कंपनी का प्रॉफिट मुश्किल से 40 लाख का है, ठीक है, रेवेन्यू मुश्किल से पचास पचपन लाख, सॉरी पचास पचपन करोड़ का है यहाँ पर, जो कि काफ़ी कम है, काफ़ी कम है ये। और जहाँ तक इनके शेयर होल्डिंग की बात करी जाए तो यहाँ पर प्रमोटर के पास 42.60% का स्टेक है और एफ आईज लगातार बेच रहे हैं। म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है। 6.29% डोमेस्टिक के पास है, 3.31% एफ आईज लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर्स के मिलाकर 47.81% का स्टेक है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 28.91% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। अदर पार्टीज के पास 18.90% का स्टेक है। देखिए ओवरऑल अगर Vakrangee को लेकर देखें तो कंपनी के Vakrangee केंद्र होते हैं, ठीक है, और जनरली आपको छोटे शहरों में, छोटे गांव में देखने को मिल जाएंगे और वहाँ पर ना कई सारी सर्विसेज आपको मिलेगी, ठीक है। चाहे चाहे इनकी सर्विसेज में अगर आप देखोगे तो बैंकिंग, इंश्योरेंस, फाइनेंशियल सर्विसेज वगैरह आपको वहाँ पर मिल जाएगी। ई कॉमर्स में कई तरीके की आपको लॉजिस्टिक सर्विस चाहिए होती है, या फिर ऑनलाइन शॉपिंग करनी है, या फिर हेल्थ केयर से रिलेटेड, ट्रैवल से रिलेटेड, बिल पेमेंट से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएगी। और अगेन मैं कह दूँ कि ये सारी चीज़ें जो, जो चलती है इनकी सर्विसेज, वो सिर्फ और सिर्फ आपको छोटे शहर और गाँव में ही देखने को मिलेंगी, क्योंकि बड़े शहरों में ऑलरेडी लोग ये चीज़ खुद से अपने स्मार्टफोन पर कर लेते हैं।
तो छोटे शहरों में देखने को मिल जाता है। और अगेन छोटे शहरों में हमेशा ये ऑपरेट करते रहेंगे, क्योंकि अगर मान लो कि लोग और ज़्यादा फेमिलियर हो जाते हैं स्मार्टफोन के साथ, लेकिन टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट हमेशा आता रहेगा जिसको लेकर लोगों को असिस्टेंस की ज़रूरत पड़ती रहेगी। तो बिज़नेस ऐसा भी नहीं कि इनका बर्बाद होगा। इनका जो एटीएम सेटअप करने का बिजनेस है, देखो जिस तरीके से मुझे लगता है कि डिजिटल पेमेंट्स का अडॉप्शन बढ़ रहा है ना, लोग एटीएम में जाना कम करेंगे तो शायद बैंक्स अपने एटीएम घटा सकते हैं, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। क्योंकि अगर आप खुद सोचो कि आज से कोविड से पहले आप कितना फ्रिक्वेंटली एटीएम से पैसा विड्रॉ करते थे और आज कितना फ्रिक्वेंटली उसको विड्रॉ कर रहे हो, बड़े शहरों में ये नंबर बहुत कम हो चुका है, बहुत कम हो चुका है। तो यहाँ पर यही वजह भी है कि जो एटीएम सेटअप करने को लेकर भी होगा वो धीरे-धीरे कम होता नजर आएगा, जो नंबर्स होगा वो कम होते आपको नजर आएंगे यहाँ पर। हालांकि कंपनी मेरे हिसाब से ख़राब नहीं है, मुझे इनका वैल्यूएशन डाइजेस्ट नहीं हो रहा है कि 1500 का पी किसी भी तरीके से जस्टिफाई नहीं कर रहा है इसका। और यही वजह है कि देखो तेज़ी आ रही है तो मैं इतना ही कहूँगा कि जब तक तेज़ी चल रही है बैठे रहो, जाता है जहाँ जाता है तब तक बैठे रहो, लेकिन ऊपर के लेवल पर धीरे-धीरे खरीदारी के तो बिल्कुल भी नहीं बल्कि बिकवाली के मौके बनते नजर आएंगे। तो उस चीज़ के बारे में याद रखिएगा, इस लेवल पर खरीदारी करने का कोई पॉइंट बनता नहीं है, ये मैं मान के चल रहा हूँ, बाकी मर्जी आपकी है। मेरी तरफ से कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल में अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.